इंडिया में जब सबसे ज़ादा पैसा पीटने वाली फिल्म का आक्टर, जब दूसरे नंबर पे सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म के डिरेक्टर के साथ पिक्चर बनाता है, तो बॉस उमीदें अपने आप आसमान तक जाती है, ऐसा सिनिमा बनना चाहिए जो सालों स दूसरे डिरेक्टर को सिखाए कि फिल्म बनाई कैसे जाती है, और यही सेम एक्सपेक्टेशन थी सलार के ट्रेलर के साथ, जो 2023 तो छोड़ी है, इंडियन सिर्मा के इतिहास की सबसे बड़ी फिल्म मानी जा रही थी, बट दोस ट्रेलर देखने के बाद मुझे डर लग र प्रभास का मास अफतार वो भी प्रशान नील के साथ, फायर, बट ट्रेलर में ये क्या हो गया दोस्त, हम तो प्रभास की फिल्म सोचकर सलार का वेट कर रहे थे, लेकिन ट्रेलर के बाद ये तो प्रित्वी राज की फिल्म जादा लग रही है, एकदम डिफरेंट कमाल का यूनिक लुक दिया है उनको, जैसा किसी फिल्म के लीड हीरो का होना चाहिए, जिसके बारे में फिल्म के अंदर और जादा जानने की इच्छा होने लगे, और दूसरी तरफ प्रभास का लुक इतना जादा एवरिज कैसे हो सकता है बॉस, मतलब ये चीज पास कैसे हो करना चाहिए था इस ट्रेलर के अंदर, उनकी एंट्री पे आंके फटी रह जाएं, ऐसा स्केल होना चाहिए था सलार का, बॉस इससे ज़्यादा इंप्रेसिव तो फिल्म के पोस्टर से, जिनको देखकर वाकरी लग रहा था कि प्रभास खून की नदिया भादेंगी फिल बना भी चाहिए, लेकिन प्रभास का इस्तमाल होना चाहिए फिल्म को बड़ा बनाने के लिए, यहां तो ट्रेलर में उनका स्क्रीन प्रेजन्स एकड़म ठंडा है, वो एक्स्पेक्टेशन, वो लेवल जो रॉकी भाई ने सेट किया है, उसका 10% भी नहीं है ये सब, जि जिसमें प्रशान नील से बड़ा चैंपियन, कोई दूसरा डिरेक्टर ही नहीं, मैं उन्हें क्या सिखाऊंगी, तो फिर आप अपने करियर की सबसे बड़ी फिल्म के ट्रेलर में इतना जादा बातचीत क्यों करवा रहे हो, आक्शन दिखाओ ना यार, वो भी ऐसा जो ले गया था वो, यहां सलार के ट्रेलर में उस पर किसी का ध्यान भी ने गया, ऐसा लगा बिना म्यूजिक के ट्रेलर देख लिया, बस लोग बोले जा रहे थे, पीछे कुछ नहीं बजा, अभी थोड़े दिन पहले कांतारा चैप्टर वन का फिर्स्ट लुक आया था, वो चैनासौर बोला था आपने, जब फिल्म का टीजर आया था, बट सौरी टू से ऐसे लुक के साथ ये जंगल में सेफ नहीं है, दूसरे जानवर शिकार कर लेंगे, और सौरी टू से ये केजी एफ से इंस्पार नहीं लग रहा, बलकि केजी एफ का रिपीट जैसा लग रह इवन एक दूसरी करनडा फिल्माई थी, अगर किसी को याद होगा, उसका नाम था कबजा, वहां भी सेम केजी एफ जैसा वाइब आया था, वही काम सलार ने किया है, प्रशान नील ने इंटर्वी में साफ साफ बोला कि उनकी फिल्म केजी एफ से बिलकुल अलग है, केज केजी एफ जैसा कुछ भी एक्सपेक्ट मत करना आप इस फिल्म से, तो बॉस ट्रेलर में आप वही सेट्स, वही थीम, वही विज्वल्स क्यों दिखा रहे हो, और सोचो वहां पर मूँ से बात है किसको अच्छी लगेंगी, मशीन गर्म वगेरा लाओ, देखो बस एक ची नाग दिखता होगा, अभी वह फीलिंग नहीं आई मुझे, लेकिन पार्ट टू तक जाने के लिए पार्ट बन को भी तो अच्छा बना पड़ेगा ना, तभी तो हम सीक्वल देखने में इंटरस्टेड होंगे, बना लोगे केजी एफ टू जैसा हाइप इस ट्रेलर से, बॉस सलार प्रभास के करियर के लिए सबसे बड़ा कमबैक साबित होने वाली है, ऐसा आज ट्रेलर से पहले मुझे 1000% यकीन था, लेकिन अब confused हूँ मैं, अगर ये फिल्म भी प्रभास के लिए काम नहीं कर पाई, तो बॉस 22 दिसंबर को थियर्टर के अंदर बहुत सारे टूटेंगे, honest reaction, सलार का ट्रेलर average है, इंडिया की सबसे बड़ी फिल्म वाला कोई लक्षर नहीं है इसमें, बट नील बाबा पर भरोसा है, फिल्म के लिए fingers crossed, बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो, या फिर कुछ शिकायत करनी हो, तो आपको Instagram पर भी मिल जाओंगी, बट थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगे आपसे अगले वीडियो में, टेक केर, बैबाई